देश इस समय ऐतिहासिक Kisan Andolan को देख रहा है। दो महीने से ऊपर हो गए Kisan Andolan को चलते हुए। देश की राजधानी दिल्ली को, उसकी तमाम सीमाओं को किसानों ने घेर रखा है। मुद्दा सिर्फ एक है कि तीन कृषि कानून जो मोदी सरकार ने पारित किए हैं, उन्हें वह वापस ले। इसके साथ ही साथ किसान जिस तरह से कॉरपोरेट को मोदी सरकार देश के हवाले कर रही है, देश को कॉरपोरेट के हवाले कर रही है, उसको चैलेंज कर रहे हैं। विकास के रास्ते को दुरुस्त करने का काम यह Kisan Andolan करता दिख रहा है। हमारे सामने, हमारे साथ इस समय कृषि पर लिखने वाले एक ऐसे अर्थशास्त्री हैं जिन्होंने पिछले तीन दशकों से हिंदी में तमाम अलग-अलग पहलुओं पर बहुत बेबाकी से लिखा है। किसान संकट से लेकर विकास के रास्ते को किस तरह से होना चाहिए, किस तरह से किसान विरोधी नीतियां हो रही हैं। देवेंद्र जी, NewsClick में आपका स्वागत है। ये बताएं कि ये कैसे संभव हुआ कि Kisan Andolan ने देश के सबसे ताकतवर दो कॉरपोरेट घराने अडानी और अंबानी, जिनके बारे में मीडिया भी लिखने से डरता है, उनको सीधे-सीधे निशाने पर लिया।
देखिए, इस किसान मूवमेंट को समझने के लिए मुझे लगता है कि हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये कोई तीन बिलों का ऐसा वो द्वार नहीं था, रास्ता नहीं था जो किसान एकदम खड़े हो गए। ये ठीक है, हम कहते हैं सब स्पॉन्टेनियस मूवमेंट है, लेकिन ये बेसिकली आप देखें तो तीन चार दशकों में जो किसानों की अनदेखी हुई है, जो उनके साथ इनजस्टिस हुई है, जो उनको जो उनका हक बनता था, जो जो नहीं मिला है पिछले चार दशकों से, वो गुस्सा जो था वो इतने सालों का जो बिल्डअप हो रहा था, अब उनको ये लगा कि ये जो तीन लॉज हैं सरकार के, अगर ये लॉज आ जाते हैं तो इनकी जो कंडीशन है या इनके हालात हैं वो और भी बदतर हो जाएंगे, बद से बदतर हो जाएंगे। तो अब इनको नज़र आया कि कोई रास्ता नहीं है, यानी किसको कहते हैं ना इंग्लिश में इनफ is enough या अति हो चुकी है। तो आज उस अपने दुख को, अपनी पीड़ा को ये एक्सप्रेशन है, ये मुझे लगा जो फार्मर्स मूवमेंट इतना बड़ा बिल्डअप हुआ है।
और ये भी बड़ी हैरानी की बात है कि ये आंदोलन, इसकी रीढ़ पंजाब बना। पंजाब जो कि ग्रीन बेल्ट का पूरा का पूरा पट्टी रही है, जहाँ पर खेती में सबसे बड़ा प्रयोग जो देश में हुआ, उसकी धरती पंजाब रही है। तो पंजाब के किसान जो समृद्ध किसान माने जाते हैं, जो बाकी देश के किसानों से बहुत अलहदा हैं, वो बने। ये कैसे आप देखते हैं?
देखिए, उससे पहले आपका सवाल इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा देश का भी हालात देख लें। अब देखिए, मैंने एक, मुझे याद है यूनाइटेड नेशंस की एक स्टडी आई थी, उसने कहा कि 1980 के मध्य के दशक से 2000 के दशक का मध्य तक, तो 20 साल का पीरियड उन्होंने एनालाइज किया था। यूनाइटेड नेशन की स्टडी थी अनटैड की।
वो स्टडी ये कहती है कि दुनिया में किसानों को 20 साल में जो दाम मिले वो फ्रोज़न थे, स्टैटिक थे। अगर आप इन्फ्लेशन को एडजस्ट कर लीजिए तो जो आउटपुट प्राइस किसानों का था उनको वही 2005 में भी वही मिल रहा था जो उनको 1985 में मिल रहा था। अब देखिए ये कितना बड़ा दुनिया का जो पॉपुलेशन है एग्रीकल्चर में इन्वॉल्व है, उसकी इनकम नहीं बढ़ी 20 साल। और अमीर देशों ने तो अपने किसानों को सब्सिडी दे दी, हमारे देश ने हमारे अपने किसानों को भगवान के भरोसे छोड़ दिया। फिर देखिए एक OECD की रिपोर्ट आती है। OECD is the Organisation for Economic Cooperation and Development, जो रिचेस्ट ट्रेडिंग ब्लॉक है। वो स्टडी ये कहती है कि भारत में 2000 और 2016-17 के बीच में, यानी 16 साल के पीरियड में, किसानों को 45 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ भारत में। कभी आपने सुना कहीं चर्चा हुई हो कि किसानों को इतना नुकसान हुआ? ये किसानों ने अपने सहा है ना, इन्होंने अपना पेट काट के देश का पेट भरा। और ये प्रथा जो है, ये सिस्टम जो है, ये चलता आ रहा है पिछले चार दशकों से। अब देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2016 कहता है कि भारत में किसानों की औसतन आय सतारह राज्यों में, यानी आधे देश में, बीस हज़ार रुपये साल की है। यानी सतारह सौ रुपये से कम में किसान गुजारा कर रहे हैं आधे देश में। आप तो सतारह सौ रुपये में गाय नहीं पाल सकते। हम कभी सोचें कि वो किसान कैसे अपना परिवार पालता होगा सतारह सौ रुपये में। तो ये तो सरकारी आंकड़े आपके सामने हैं। अब जिस जिस समुदाय को या जिस सेक्शन ऑफ the population को इतना सहना पड़ा है इतने दशकों से, और आत्महत्याएं आपको मालूम ही है कि अभी 25 साल में तकरीबन साढ़े तीन लाख से ज़्यादा आत्महत्याएं ऑफिशियली जो रिकॉर्डेड हैं वो हो चुकी हैं। तो उसको, उसका गुस्सा तो कभी ना कभी निकलना था ना, तो वो गुस्सा निकला है आज हमारे सामने। एक बात तो ये हमें जाननी जरूरी है। दूसरी बात यह है कि हम ये मानते हैं कि पंजाब के किसानों का गुस्सा क्यों, पंजाब के किसानों का गुस्सा देखिए हमें समझना पड़ेगा कि हमारे यहाँ एक इम्प्रेशन दिया जा रहा है कि पंजाब के किसान बहुत संपन्न हैं, कुछ लोग लिख रहे हैं इकोनॉमिस्ट के साथ बड़े अमीर किसान हैं, ये आपने सुना है सब कुछ। अभी मैं हाल के ही आंकड़े देख रहा था, पंजाब के किसानों के ऊपर टोटल जो कर्जा है वो आज एक लाख करोड़ रुपए का कर्जा है।
पंजाब के किसानों के ऊपर।
पंजाब के किसानों के ऊपर एक लाख करोड़ रुपए का कर्जा है।
ये इंस्टीट्यूशनल कर्जा है बैंक से,
ये ये बैंक से और टोटल जो कर्जा है, ये पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट कह रही है कि एक लाख करोड़ रुपए का कर्जा आज किसानों के सिर पे खड़ा है पंजाब में। उसके अलावा आप ये देखिए कि पंजाब में हम ये मानते हैं कि यहाँ पर लोग बहुत संपन्न हैं क्योंकि आपको ट्रैक्टर दिखते हैं आसपास, लेकिन इनकी हालात यह है कि हर तीसरा किसान जो है पंजाब का वो गरीबी की रेखा से नीचे है।
हर तीसरा किसान।
हर तीसरा किसान गरीबी की रेखा से नीचे।
तो यहाँ पे जो लोग आए हैं इनमें भी बहुत से लोग ऐसे होंगे।
बहुत से लोग हैं ऐसे। आपको आज एक आप ये कहेंगे कि साहब पैंट पहनी है तो गरीब नहीं हो सकता, अब इसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता आपकी सोच का, लेकिन सच्चाई यह है कि अगर वन थर्ड फार्मर गरीब है, गरीबी रेखा से नीचे हैं, तो आप समझ सकते हैं कि क्या उनका हाल होगा। दूसरी बात देखिए कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी लुधियाना, पंजाबी यूनिवर्सिटी पटियाला और गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर, तीन पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी हैं। इन्होंने हाउस टू हाउस सर्वे किया। उन्होंने ये पाया, भाषा जी बड़ा इंटरेस्टिंग है, कि 2000 और 2015 के बीच में 15 साल में पंजाब में किसान और किसान जो मजदूर हैं, 16,600 किसान और किसान मजदूरों ने आत्महत्या की। आप मुझे बताइए कि अगर 16,600 किसानों ने आत्महत्या की 15 साल में, अब ये बताइए अगर ये किसान अमीर होते या ये किसान जिसको हम कहते हैं कि मूछें इनके ऊपर हैं वो तो रहेंगी रहेंगी, लेकिन ये इंप्रेशन जो है कि अमीर हैं बहुत ज़्यादा, अगर अमीर होते तो मुझे बताइए 16,600 किसान यानी तकरीबन 1000 किसान हर साल पंजाब में आत्महत्या कर रहा था।
सोलह हज़ार किसान।
और आज भी अखबार उठा लीजिए, अखबार में आपको दो तीन आम तौर पे सुसाइड मिलती हैं। और अफसोस देखिए क्या है, जब मैं ट्वीट करता हूं कि पंजाब में आज दो किसान मर गए हैं तो मुझे जवाब क्या मिलता पढ़े लिखों से, इनको तो मर जाना चाहिए था, ये तो देश के ऊपर बोझ है। जब ये सोच देखते हैं आपकी एक शहरी सोच ये है, और आज जो किसान खड़े हैं उनका गुस्सा लाजमी है कि उनको बिल्कुल डिस्कनेक्ट जो हो पड़ा है उसको वो बताना चाहते हैं देश को कि हम भी हैं।
ये ये सवाल मैंने इसलिए भी आपसे जानबूझ के पूछा क्योंकि इस आंदोलन के बारे में शुरू से जो एक निगेटिव बनाने की कोशिश है मीडिया में कि ये तो बहुत संपन्न किसान हैं, ये तो बिज़नेस करने वाले किसान हैं, ये आम किसान नहीं है। भारत का आम किसान तो बिल्कुल दूसरे ढंग का है, पंजाब के किसान और आम किसान में बहुत अंतर है। इसलिए
देखिए ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि मैं मैं भी पढ़ रहा हूँ कि साहब ये अमीर किसान हैं, ये संपन्न किसान हैं, ये अपना बचाव करने के लिए आए हैं। मैं एक दावे से बात करना चाहता हूँ, जितने भी अमीर लोग हैं देश के, उनमें से एक आदमी भी आके यहाँ पर कम से कम दो रातें तो गुजार दे। इस ठंड में अगर टेंट के नीचे ये बैठ के अपनी रातें गुजार रहे हैं, दो महीने हो गए इनको, मुझे बताइए कौन सा अमीर आदमी है जिसको मैं भी पैसा देने को तैयार हूँ जो आके यहाँ पर अपनी रात गुजार दे। कोई टेंट में, ट्रॉली में सोना कोई आसान काम नहीं है और इतनी ठंड में। और अगर ये किसान अगर आके यहाँ पर इतने दो महीने से डटे हुए हैं तो इसका मतलब है कि उनके अंदर कुछ बहुत ज़्यादा ही पीड़ा होगी जिसको वो आपको एक्सप्रेस कर रहे हैं कि हम कुछ भी करने को तैयार हैं, लेकिन हम अपनी आवाज़ जो है अब देश को सुना के जाएंगे। इसमें गलत क्या है? वो अपनी बात बताने आए हैं, हमें सुनना चाहिए। I think as a nation, as a society, क्योंकि आज तक हम ये भी जाने भाषा जी कि किसानों ने देश को सब्सिडाइज़ किया है। ये बड़ी गलत फीलिंग है हमारे में कि हम किसानों को सब्सिडाइज कर रहे हैं। देखिए, मैंने आपको OECD की रिपोर्ट बताई थी। OECD की रिपोर्ट में जहां 45 लाख करोड़ रुपए का नुकसान हुआ है किसानों का सारे देश में, पंजाब के किसान हो या देश के किसान हो, उसमें रिपोर्ट में कहा गया कि किसानों को 15% दाम कम मिले और कंज्यूमर को 25% ज़्यादा उसमें फ़ायदा हुआ है। तो उपभोक्ता को सब्सिडाइज किया है इन किसानों ने और इनको कभी किसी ने इनकी सुध नहीं ली है। मुझे लगता है कि आज सोसाइटी को समझना चाहिए कि ये किसान जो हैं, ये ये देश का एक जिस जिसने देश को सिर्फ अन्नदाता ही नहीं कहने से काम चलेगा, देश की इकॉनमी को यही चला रहे हैं एक्चुअली। और अभी देख लिया आपने लॉकडाउन में जब सब कुछ डाउन था तो सिर्फ एग्रीकल्चर ने ही बेस्ट परफॉर्म किया। तो मुझे लगता है कि ये एक मैसेज है इस समय कि किसानों ने वो कर दिखाया है जो हम एज इंटेलिजेंसिया, एकेडमिया, मीडिया हम फेल कर गए थे इतने दशकों से। हमने कभी किसान की आवाज़ नहीं उठाई, कभी किसान किसी ने चिंता नहीं प्रकट की कि इनको भी दाम अच्छा मिलना चाहिए, इनको भी अच्छी इनकम मिलनी चाहिए। वो आज किसान खुद खड़े हो गए अब मैदान में। जब सब फेल हो गए तो उन्होंने अपना दायित्व भी या अपना रोल अडॉप्ट कर लिया।
आ, मेरा जो सवाल आपसे था कि ग्रीन बेल्ट का ये पूरा आ, पंजाब और हरियाणा में एक हिस्सा है, और आज की तारीख में यही बेल्ट सबसे पहले उठ खड़ा हुआ कॉरपोरेट को खेती देने के खिलाफ। इसकी क्या वजह लगती है और क्या ये जो विकास का पूरा नोशन न्यू लिबरल इकोनॉमी में नव उदारवादी अर्थव्यवस्था में शुरू हुआ था कि कॉरपोरेट का कोई विकल्प नहीं है, सब कुछ कॉरपोरेट ही के पास जाना चाहिए, क्या ये जो Kisan Andolan है कहीं उसको भी चुनौती देखता आपको?
देखिए, आपके आपके दो सवाल हैं। पहला सवाल हम समझें कि आपने कहा कि ये जो फूड बाउल है देश का, यही क्यों खड़ा हुआ है। इसके दो कारण हैं। एक ही फूड बाउल जो हमारा है इसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस मिलता है और मिनिमम सपोर्ट प्राइस के ही कारण आज अगर पंजाब की किसानों की इनकम देश के किसानों से थोड़ी बेहतर है तो वो भी उसका एक कारण है। अब देखिए ना, पंजाब में हर साल तकरीबन छप्पन हज़ार करोड़ रुपए का मिनिमम सपोर्ट प्राइस किसानों को मिलता है। वो जो किसानों को मिलता है वही मार्केट में आता है और उसी से पंजाब की इकॉनमी चलती है। एक बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये कहना कि बाकी देश में क्यों नहीं हुआ, बड़ा इंटरेस्टिंग है ये। देखिए, पंजाब हरियाणा में तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस का सिस्टम हरित क्रांति के टाइम से चल रहा है। शरद पवार जी जब एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, उन्होंने एक पार्लियामेंट में स्टेटमेंट दी है कि 71% किसानों को देश में पता ही नहीं है कि एमएसपी क्या होता है। जब उनको पता ही नहीं है तो वो किसके लिए खड़े होंगे? तो उनको शायद अभी तक ये समझ ही नहीं आया कि भाई हम भी पंजाब के लेवल पे क्यों नहीं आए। अब देखिए ना, बिहार में आप जानते हैं 2006 से एपीएमसी नहीं है, 14 साल हो गए हैं। बिहार की आज एवरेज इनकम क्या है? सात हज़ार रुपये के आसपास है। पंजाब में एवरेज इनकम क्या है? अठारह हज़ार रुपये के आसपास है। बिहार के जो किसान हैं वो आके पंजाब में वर्कर्स का काम करते हैं, मजदूरी करते हैं। कभी आपने सुना कि पंजाब के किसान जाके बिहार में मजदूरी कर रहे हैं? हम भी चाहते हैं कि पंजाब का किसान जो है उसके मुकाबले में कल बिहार का किसान खड़ा हो, उसके लिए वहाँ भी एमएसपी को लागू लागू करना जरूरी था, जो हमने नहीं किया। मुझे लगता है कि पंजाब के किसान इस बात में एक देश को मैसेज दे रहे हैं कि जो हमारे साथ एक सिस्टम जो वेल आर्टिकुलेटेड है या वेल लेड आउट है, वो सारे देश के किसानों को मिलना चाहिए। तो पंजाब का किसान जो है सारे देश के किसान की लड़ाई लड़ रहा है। दूसरी बात जो आपने कही है बड़ी इंपॉर्टेंट है वो, और उसको मैं मैं देखता हूँ उसको, और मैं दुनिया में ये कहता भी हूँ कि पंजाब के किसान या देश के किसान जो अब इतना बड़ा आंदोलन हो गया है, एक्चुअली ये अपनी लड़ाई नहीं लड़ रहे, ये दुनिया के किसानों की लड़ाई लड़ रहे हैं। आज आज किसान अमेरिका में भी दुखी है, आज किसान यूरोप में भी दुखी है, आज कनाडा में भी किसान दुखी है, ऑस्ट्रेलिया में भी किसान दुखी है। अमेरिका में तो 444 एकड़ की एवरेज लैंड होल्डिंग साइज है,
और अब तो बिल गेट्स सबसे बड़े किसान हो गए।
वो भी हो गए। और पंजाब में हम जानते हैं कि तकरीबन तीन हेक्टेयर की इनकी एवरेज लैंड होल्डिंग साइज है। जो सिस्टम मार्केट इकोनॉमी का वहाँ तो छः सात दशकों से चल रहा है, छः सात दशकों के चलने के बाद भी आज अमेरिका में किसानों के ऊपर 425 बिलियन डॉलर का कर्जा खड़ा है, 425 बिलियन डॉलर का कर्जा खड़ा है। आज अमेरिका में गांव में 45% सुसाइड ज़्यादा हो रही हैं शहरों की बनिस्बत। तो अमेरिका की कंडीशन बहुत ख़राब है।
और वही यूरोप का हाल है। ये जो किसान हैं हमारे देश के, आज वो उस सारे सिस्टम को चैलेंज कर रहे हैं। ये कह रहे हैं कि जो कॉर्पोरेट एग्रीकल्चर है या जो मार्केट इकोनॉमी है, उसने अगर अमेरिका के किसान को तबाह किया है, यूरोप के किसान को तबाह किया है, तो वो नहीं चाहते कि पंजाब के किसान को या देश के किसान को भी वो तबाह करे। मुझे लगता है कि ये ये बेसिकली डिसरप्शन जिसको हम कहते हैं ना इंग्लिश में, ये इकोनॉमिक ढांचे को डिसरप्शन करने की बात हो रही है। ये इनको आप अनपढ़ कह दीजिए, ये कह दीजिए गंवार है, ये समझते नहीं है, लेकिन जो इनकी समझ है मुझे लगता है कि वो पढ़े लिखों की भी समझ नहीं है कि वो आज तक वो नहीं खड़े हुए, एक किसान खड़े हो गए उनके लिए।
तो यानी एक जो डेवलपमेंट मॉडल अभी न्यू लिबरल इकोनॉमी ने दिया था, उसकी बहुत कड़ी चुनौती किसान पेश कर रहे हैं।
बिल्कुल ठीक कहा आपने, और यही बड़ी अजीब बात है कि अजीब एक उसको हम देखने की कोशिश करें तो दुनिया में तो इकोनॉमिस्ट खड़े हो रहे हैं कुछ जो चैलेंज कर रहे हैं उस सिस्टम को। जोसेफ स्टिग्लिट्ज़ हुए, पॉल क्रुगमैन हुए, दुनिया के जो जाने माने इकोनॉमिस्ट हैं। लेकिन भारत में जहाँ की मेरा ये कहना है कि हमारे जो मेन लाइन इकोनॉमिस्ट हैं वो बेसिकली लेजी इकोनॉमिस्ट हैं। मुझे मालूम है अभी एक सुप्रीम कोर्ट के, सॉरी, एक स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के इकोनॉमिस्ट ने लिखा कि पंजाब के किसान, उन्होंने कहा जो गेहूं और धान लगाते हैं तो मेरा मानना है पंजाब के किसानों पर इशारा है, वो कहते हैं पंजाब का किसान जो है वो लेज़ी है, सुस्त है। मैंने उसको लिखा कि आप बताइए कि किसान लेज़ी कैसे हो सकता है। पंजाब की जो प्रोडक्टिविटी है धान की 6.6 टन पर हेक्टेयर है, जो कि दुनिया में टॉप करती है या टॉप की कंट्रीज़ के मुकाबले में है। गेहूँ की जो इनकी प्रोडक्टिविटी है वो 5.1 टन पर हेक्टेयर है। दोनों 5.1 टन वीट की और पैडी की 6.6 टन, ये दुनिया के ऊपर के जो दो तीन देश हैं उसमें ये आते हैं, पंजाब उसमें अगर शामिल कर लिया जाए तो ये सुस्त, ये लेज़ी कैसे हो सकते हैं, ये सुस्त कैसे हो सकते हैं अगर उन्होंने इतनी रिकॉर्ड अचीवमेंट की है। मेरा ये कहना है कि सुस्त तो इकोनॉमिस्ट हैं, इकोनॉमिस्ट देश के जो सुस्त हैं वो क्यों आपने अमेरिका से एक कट एंड पेस्ट किया सिस्टम और कहा जी भारत के लिए रिफॉर्म हो गया हैगा। क्यों इकोनॉमिस्ट हमारे खेत खेत में नहीं जाते, क्यों गांव में नहीं जाते? इनसे पूछ लीजिए कभी इकोनॉमिस्ट इनको कभी मिले हों, आज तक नहीं कोई मिला होगा। कहने का मतलब यह है कि हमारे लेजी इकोनॉमिस्ट जो हैं वो हमारे किसानों पे दोष देते हैं, लेकिन अब ये समय आ गया कि इन्हीं लेजी लेजी जिनको हम कहते हैं फार्मर्स ने, इन्होंने ही जो इकोनॉमिक डिज़ाइन है उसको चैलेंज कर दिया है।
एक आखिरी सवाल आपसे, ये टकरा रहे हैं अंबानी अडानी से, ये टकरा रहे हैं मोदी जैसी सरकार से, तो जिनको तकरीबन हमारे मीडिया ने और हमारे समाज ने बता दिया है कि इनसे लड़ के जीतना बहुत मुश्किल है, तो आपको क्या लगता है कि किसान जीत पाएंगे?
देखिए, ये सोच के चलना कि मुझे मालूम है कि हमारे जो किसान हैं वो ये कभी सोच के नहीं निकले कि कि हम किसको परास्त करेंगे। ये अपनी बात को लेकर दुरुस्त अपने उसमें खड़े हैं कि भाई हमारी बात को, हमारी पीड़ा को, हमारी दर्द को समझिए। एक बात तो ये है। अब उसमें कौन जाता है कौन नहीं जाता, I don't think इनका कोई इंटरेस्ट था इस बात में, जितना कि मैं समझ पाया हूँ किसानों को। दूसरी बात यह है कि आप ये सोचें कि ये जो अंबानी, अदानी, ये तो सिंबल हो गए ना उस कॉर्पोरेट की बात हम कर रहे हैं।
हाँ, लेकिन पहला है जिसमें यहाँ पोस्टर्स लगे कि इनके इनके प्रोडक्ट्स का बायकॉट किया जाए, पंजाब में जियो का बायकॉट हुआ।
मैं मानता हूँ, मैं मानता हूँ वो एक सिंबॉलिक बात है कि भाई उन्होंने दो को आइडेंटिफाई किया, शायद पचास भी हो सकते थे। लेकिन मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि वो जो कॉर्पोरेट सिस्टम है वो ऐसे मत हम सोचें कि ये उसको नहीं वो कर सकते। मुझे याद है कि मुझे किसने ये सवाल पूछा था, जब महात्मा गांधी या आज़ादी की लड़ाई लड़ी जा रही थी, उस समय आपको पता होगा कि कहा जाता है कि the sun never sets on the British Empire. आपको याद होगा, किसी ने सोचा था उस समय कि ब्रिटिश एम्पायर जो है कभी ध्वस्त हो जाएगा? कभी सोचा था किसी ने? लेकिन आप देखिए कि लोगों की अपनी जो कमिटमेंट है या सोचना है, जिस दिन वो ताकत उनमें आ जाती है, आज ये किसान समझते हैं कि इनके साथ कितना अन्याय हुआ है। जब अपने अन्याय की आवाज़ उठाता है आदमी, तो मुझे नहीं लगता है कोई भी चीज़ उनके सामने जो है वो इतने उतने उसमें रहेगी कि साहब उनका उसके ऊपर इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। पर मुझे लगता है उन सब चीज़ों से इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज देश का किसान इतने दशकों के बाद जब हम मानते थे कि इसके सिर्फ दो ही रोल हैं, किसान को दो ही रोल माने जाते थे, एक वोट बैंक था और एक उसका लैंड बैंक था, यही इसका रोल था। लेकिन आज किसानों ने दिखा दिया है कि वो ना तो वो वोट बैंक है ना वो लैंड बैंक है, आज वो सोसाइटी का उतना ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है जिस जितना कि कॉरपोरेट है। और मुझे मानना है, मेरा मानना ये है मैं भाषा जी, कि इस देश के इकोनॉमिक स्ट्रक्चर सिर्फ कहता है कि कॉरपोरेट जो है वो इंजन ऑफ ग्रोथ है। मेरा मानना है कि आज किसान ये बता रहे हैं कि एक्चुअली किसान भी जो हैं they can be a power house of growth. और अगर इस सेक्शन पे, इस सेक्शन पे साठ करोड़ पॉपुलेशन इन्वॉल्व है, उस पर ध्यान दिया जाए तो जैसे प्रधानमंत्री कहते हैं ना, सबका साथ सबका विकास, उसका रास्ता यही है। और उसका रास्ता यही है, उनका विजन अचीव करने के लिए मुझे लगता है कि हमें किसानों की मदद करनी पड़ेगी और किसान आपके देश का जो आत्मनिर्भर भारत का जो ड्रीम है वो पूरा कर पाएंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया न्यूज़ क्लिक से बात करने के लिए देवेंद्र जी।
नमस्कार।